Hello friends, welcome to this course on analogy. हम एनालॉजी के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। हमने लेक्चर वन में कुछ फाइव क्वेश्चंस डिस्कस किए, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस थे, और हम लेक्चर टू के ऊपर हैं। लेक्चर टू में हम अगेन फाइव क्वेश्चन डिस्कस करेंगे from question number six to ten. और जो क्वेश्चंस हम डिस्कस कर रहे हैं they are important for SSC exam, for IBPS and IBP, for SBI PO। So चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First is question number six, shrub is to prune. Okay, now exactly हमें क्या करना है, we are discussing about analogy. तो हमें ये देखना है कि जो रिलेशन श्रब और प्रून में है, ओके, द रिलेशनशिप, जो रिलेशनशिप श्रब और प्रून में है वही रिलेशनशिप कौन से ऑप्शन में सेम उसी तरह से सेटिस्फाई होती है। ओके, सो सबसे पहले अगर हम मीनिंग की बात करते हैं तो shrub means, shrub means plant. Okay, and what is prune? Okay, prune is basically cutting of plant. Okay, plant की कटिंग करना इज बेसिकली प्रून। मतलब हम प्लांट में जब, श्रब में जब अननेसेसरी जो एक्स्ट्रा स्टेम्स हैं, ब्रांचेस हैं, जो भी है, उन सभी को अगर हम काट देते हैं तो उसे हम कहते हैं प्रून। ओके, सो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर मैच कर रहा है, let us see. We can see कि बियर्ड और शेव, बियर्ड और शेव, शेव में कैसा रिलेशन है? Beard means, okay, beard means the hairs on your face, और शेव मतलब उन्हें क्लीन करना। बट यहाँ पर कैसा रिलेशन है, शेव मतलब कंप्लीटली क्लीनिंग करना, ओके, पूरी तरह से साफ कर देना। सेम, तो हम कहेंगे कि बेसिकली श्रब और प्रून में ये रिलेशन है कि prune means cutting off, cutting off unnecessary parts. Okay, cutting off unnecessary parts. Unnecessary मतलब जो यूज के नहीं है उन्हें काटना, नॉट कंप्लीटली कटिंग। ओके, मतलब खत्म कर देना नहीं होता है, it's just cutting off unnecessary parts. Okay, तो इसीलिए बियर्ड और शेव में क्या है, शेव मतलब पूरी तरह से हटा देना। तो option A can not be our answer. Then option B को हम देखते हैं, hair and trim. So hair and trim में क्या रिलेशन है, हेयर मीन्स बाल एंड ट्रिम मतलब उन्हें छोटा करना, उन्हें थोड़ा सा कट करना। ओके, बिकॉज ट्रिम का मतलब क्या होता है, ट्रिम मतलब सेट करना। ओके, ट्रिम मतलब हल्का सा कट करना, हल्का सा हेयर्स को सेट करना इज बेसिकली ट्रिम। तो इसलिए हम कहेंगे कि जो रिलेशन श्रब और प्रून में है वही रिलेशन हेयर और ट्रिम में भी है, इसलिए option B should be the correct answer. Okay, <clears throat> Then question number seven, sitar, guitar and tanpura, then is to what. So देखिए यहाँ पर किस तरह की एनालॉजी है, यहाँ पर A is to B is to C दिया हुआ है और पूछा जा रहा है डी। ओके, इसका मतलब जो रिलेशन ए बी में और सी में है, ओके, अब यहाँ पर हम तीनों का रिलेशन चेक करेंगे कि ए बी और सी तीनों में क्या रिलेशन है। तो जो रिलेशन ए बी और सी में है वही relation A B C D में बनाना है, तो इन चारों में सेम रिलेशन होना चाहिए। सो इस तरह से हमें डी ऑप्शन को चूज करना है। So I can see first is sitar, then guitar and then tanpura, and options are trumpet, violin, harmonium and mridanga. So what we can think is कि ये सभी कैसे हैं, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं। तो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, इसका मतलब अगला जो आना चाहिए वो भी एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होना चाहिए। लेकिन हम देख रहे हैं कि सभी ऑप्शंस में म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट ही दिखाई दे रहे हैं, तो बेसिकली फिर क्या चूज करेंगे। तो एक खास बात हम यहाँ पे नोट करेंगे कि सितार, गिटार और तानपुरा ये तीनों ऐसे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हैं जिसमें स्ट्रिंग होता है, ओके, जिसमें स्ट्रिंग होता है, तार होता है, तार से बजते हैं ये। तो इसीलिए चौथा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट भी, इंस्ट्रूमेंट भी वही होना चाहिए जिसमें स्ट्रिंग्स हों। तो हम देखेंगे इन चारों ऑप्शंस में से सिर्फ ऑप्शन बी में वायलिन में स्ट्रिंग्स होते हैं, बाकी किसी में स्ट्रिंग्स नहीं होते, इसलिए our correct answer is option B violin. Okay, let's move to the eighth one. Three is to eleven is to seven is to then question mark. इसका मतलब जो रिलेशन थ्री और इलेवन में है वही रिलेशन अगर सेवन पे अप्लाई किया जाए तो यहाँ पर क्या आना चाहिए ये हमें डिटरमाइन करना है। So how can we determine this? सबसे पहले हम ये देखते हैं कि थ्री से इलेवन कैसे आया। सबसे बेसिक चीज जो हमें लगती है वो कि एट अगर ऐड कर दिया जाए, थ्री प्लस एट, तो it will give you eleven. तो इसका मतलब सेवन में एट ऐड करके देखते हैं, तो सेवन प्लस एट करा तो यहाँ पे फिफ्टीन आता है, लेकिन फिफ्टीन कोई भी ऑप्शन मैच नहीं कर रहा। तो जो हमने लॉजिक सोचा वो बिल्कुल सही है, लेकिन इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये लॉजिक सेटिस्फाई नहीं हो रहा, इसीलिए फिफ्टीन मतलब एट को ऐड करना is not the correct choice. फिर क्या करें, फिर हमें कुछ और मेथड सोचना है। So what you can see is, जैसे कि थ्री है, okay, if I multiply three by four, so three into four करा तो ट्वेल्व आया, ट्वेल्व में से माइनस वन करा तो इलेवन आ जाता है। मतलब इस थ्री में मैं फोर इंटू करके वन माइनस कर देता हूँ तो इलेवन आता है। तो सेवन में भी क्यों ना फोर इंटू करके वन माइनस करके देखा जाए, सेवन फोर ज़ा twenty eight minus one, it will give you twenty seven. Again twenty seven भी ऑप्शन में नहीं है, इसीलिए हम कहेंगे कि ट्वेंटी सेवन हमारा राइट चॉइस नहीं है। देखिए इसका ये मतलब नहीं कि ट्वेंटी सेवन गलत है, इसका सिंपल सा यही मतलब है कि ट्वेंटी सेवन हमारा राइट चॉइस नहीं है, <clears throat> तो इसलिए ये हटा देते हैं। फिर क्या सोचें, फिर हम सोच सकते हैं कि थ्री को अगर थ्री से मल्टीप्लाई किया जाए, मतलब थ्री का अगर स्क्वायर किया जाए तो थ्री का स्क्वायर में टू बढ़ा देंगे तो ये इलेवन आ जाता है। ओके, इसी तरह से अगर मैं सेवन का भी स्क्वायर करूं तो सेवन का स्क्वायर प्लस टू बढ़ाऊं तो सेवन का स्क्वायर प्लस टू इज फिफ्टी वन, तो फिफ्टी वन आ सकता है। तो क्या फिफ्टी वन हमें ऑप्शन में दिखाई देता है? Yes, fifty one is the option D. तो हम देख रहे हैं कि जो हम लॉजिक सोच रहे हैं कि पहले वाले टर्म का स्क्वायर करके टू ऐड कर दिया जाए तो अगला टर्म आ जाता है, इसमें भी पहले वाले टर्म का स्क्वायर करके टू ऐड कर देंगे तो अगला टर्म आ जाएगा। तो इसीलिए डेफिनेटली यही हमारा लॉजिक होना चाहिए, बिकॉज इस केस में एक आंसर भी मैच कर रहा है। So I will say the answer for this eighth question will be fifty one. Okay, let's move to the ninth one. Bombay is to Maharashtra, then Trivandrum is to what? Okay, so Bombay is to Maharashtra, तो जो रिलेशन बॉम्बे और महाराष्ट्र में है वही रिलेशन त्रिवेंद्रम और यहाँ पर जो ऑप्शन आएगा उसमें होना चाहिए। सो, हम देख सकते हैं महाराष्ट्र एक स्टेट है जिसमें बॉम्बे एक सिटी है। ओके, तो Maharashtra is a state in which Bombay is a city. So यहाँ पर त्रिवेंद्रम क्या है? त्रिवेंद्रम एक सिटी है, तो डेफिनेटली यहाँ पर क्या आना चाहिए? कोई से स्टेट का नाम आना चाहिए। और कौन से स्टेट का? ऐसा स्टेट जिसमें त्रिवेंद्रम सिटी हो, क्योंकि महाराष्ट्र में बॉम्बे है। ओके, सो इस स्टेट में त्रिवेंद्रम होना चाहिए। तो त्रिवेंद्रम किस स्टेट में है? आई कैन सी कैलकाटा तो सिटी है, हट जाएगा। गुजरात में नहीं है त्रिवेंद्रम, राजस्थान में भी त्रिवेंद्रम नहीं है, तो option D that is Kerala. So Kerala is the correct answer. Okay, यहाँ पर ये चीज़ ज़रूरी नहीं है कि आपको जनरल अवेयरनेस हो, जनरल नॉलेज भी आपका अच्छा हो कि केरला में त्रिवेंद्रम है, ऐसा आपको पहले से पता हो। आप एलिमिनेशन यूज़ कर सकते हैं। देखिए त्रिवेंद्रम वी नो ये साउथ में है, लेकिन कहाँ पर है ये नहीं पता। Okay, if you are confused, तो कैलकाटा नहीं हो सकता, ये तो सिटी है। गुजरात में नहीं हो सकता बिकॉज गुजरात तो नॉर्थ में आता है। ओके, और आई कैन से ईस्ट में आता है। एंड राजस्थान को देखा जाए तो सॉरी वेस्ट में आता है गुजरात, और राजस्थान को देखा जाए तो नॉर्थ ऑफ वेस्ट में आता है ये। ओके, तो इसीलिए यहाँ पर भी नहीं हो सकता। तो डेफिनेटली केरला एक ऑप्शन है। साउथ इंडिया का एक ही कंट्री का ऑप्शन है, that is Kerala. Okay, then question ten, vigilant is to alert then viable is to what. Okay, so जो रिलेशन विजिलेंट और अलर्ट में है वही रिलेशन वाइबल और यहाँ पर जो टर्म आएगा उसमें होगा। तो बेसिकली किस तरह का रिलेशन हम ये देख लेते हैं। विजिलेंट का मतलब है सतर्क और अलर्ट। ओके, एंड अलर्ट का मतलब भी सतर्क है। तो हम देख रहे हैं कि ये दोनों कैसे हैं, ये दोनों सिनोनिम्स हैं। Okay, they both are synonyms. तो इसलिए वाइबल के जगह पे भी, वाइबल के साथ भी यहाँ पर ऑप्शन वही आएगा जो वाइबल का सिनोनिम हो। तो वाइबल का सिनोनिम क्या होगा? Viable means possible, okay, something which is possible. So active का मतलब पॉसिबल नहीं होता, जेंटल का मतलब भी पॉसिबल नहीं होता, होपलेस का मतलब भी पॉसिबल नहीं होता। सिर्फ एक ऑप्शन बच रहा है, that is feasible. Okay, D. तो डेफिनेटली यहाँ पर आएगा option D, that is feasible. Okay, so this completes our five questions. अगले लेक्चर में हम और अच्छे क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। Thank you.